सूरदास जी महाराज कहते हैं, मोह सम कौन कुटिल खल कामी, मौसम कौन कुटिल खल कामी। हे नाथ, हे प्रभु, मेरे समान कौन होगा? और मेरे समान कौन होगा, इसमें अपने गुणों का बखान नहीं कर रहे हैं, अपनी विशेषता नहीं कह रहे हैं। कह रहे हैं कि मौसम कौन कुटिल खन कामी, मेरे समान कुटिल करने वाला, सबके साथ कुटिलता का व्यवहार करने वाला कौन होगा? खल अर्थात मेरे समान दुष्ट कौन होगा, और कामी अर्थात मेरे समान कामनाओं का दास कौन होगा? मुझमें प्रभु कोई गुण नहीं है, कोई भी गुण नहीं है। आप तो कहते हैं ना कि निर्मल मन जनसो मोहि पावा। प्रभु मैं क्या करूं, मैं क्या करूं, मेरा चित्त निर्मल नहीं है, मेरा चित्त निर्मल नहीं है, मेरा मन निर्मल नहीं है। तो हे नाथ, क्या आप मुझे स्वीकार नहीं करेंगे? क्या आप मुझे त्याग देंगे? क्या मैं इस योग्य भी नहीं कि आप मेरा आलिंगन कर सकें? मैं आपसे कुछ नहीं छुपा रहा, मैं जो हूं जैसा हूं आपके समक्ष हूं, आपके सामने हूं। मौसम कौन कुटिल खलकामी, मैं अत्यंत कुटिल हूं, दुष्ट हूं, कामनाओं का दास हूं। ये कामनाएं, ये माया मुझे इसी संसार में नचा रही है, भटका रही है, लेकिन मैं भटकना नहीं चाहता। मैं इन कामनाओं के वशीभूत होकर संसार में नाचना नहीं चाहता। हे नाथ, मुझ पर कृपा कीजिए, मुझे स्वीकार कर लीजिए। जही तन दियो ताही बिसरायो, ऐसो नमक हरामी। आपने मुझे शरीर क्यों दिया था? कब हूं कई करुणा नर देही, देत ईश बिनु हेतु सनेही। साधन धाम मोक्ष कर द्वारा, पाई न जही परलोक सवारा। आपने तो मुझे शरीर दिया था अपने भजन के लिए, अपने नाम जप के लिए, अपने स्मरण के लिए कि आप, मैं आपका भजन कर सकूं, आपको प्रसन्न कर सकूं। लेकिन मैंने क्या किया? जही तनि दियो तही बिसरायो। आपने मुझे ये शरीर दिया, मैंने आपको ही भुला दिया, मैंने आपको ही छोड़ दिया। ऐसो नमक हरामी, कैसी दीनता है। ऐसो नमक हरामी, ऐसा धूत, ऐसा दुष्ट प्रभु और कौन होगा? आपने जो मुझ पर उपकार किए, उन उपकारों को मैं भूल गया, मैं कृतज्ञ हूं। हे नाथ, हर पाप का प्रायश्चित शास्त्रों में कहा गया है, लेकिन जो किए हुए किए हुए उपकार को भूल जाए, जो कृतज्ञ हो जाए, उस कृतज्ञता का कभी कोई प्रायश्चित शास्त्रों में नहीं कहा गया। उसका तो पाप भोगना ही पड़ता है। हे नाथ, मैं वही कृतज्ञ हूँ। जी तन दियो ते ही बिसराय ऐसो नमक हरामी। आपने ही शरीर दिया मुझे, मैंने आपको ही बुला दिया। भरी भरी उदर विष को धाबो जैसे सूकर ग्रामी। मैंने विषयों का सेवन कैसे किया? ये विष तो मलिन थे, मल के समान थे। ये विष, ये विषय कोई बहुत शुद्ध नहीं है, कोई पवित्र नहीं है, इनका चिंतन पवित्र नहीं है, इनका स्पर्श पवित्र नहीं है, इनका भोग पवित्र नहीं है। ये तो हर प्रकार से अशुद्ध ही है, अपवित्र बनाने वाले हैं। इनका चिंतन, इनका स्मरण, इनका भोग, ये तो हर प्रकार से मनुष्य को केवल अपवित्र ही बनाता है। जैसे जैसे सूकर ग्रामी, जैसे जैसे कि सूकर हो, कोई सुअर हो, वो मल को ही बड़ा ही स्वादिष्ट ही समझता है, वो मल को बड़ा स्वादिष्ट समझता है, वो समझता है कि इससे बढ़िया तो भोजन मेरे लिए कुछ है ही नहीं, इसके आगे तो छप्पन भोग, राजभोग सब बेकार है। हे नाथ, मेरी भी स्थिति ऐसी ही है, मेरी भी स्थिति ऐसी ही है। मैंने भी आपके भजन को त्याग दिया, आपके स्मरण को त्याग दिया, आपके उपकारों को त्याग दिया और इन विषयों में ही लिप्त हो गया, इन विषयों को भी भोग करने लगा, इन विषयों में ही जीवन जीने लगा, इन विषयों को ही अपना सर्वस्व मान लिया। भरी भरी उदर विषय को धाबो जैसे सूकर ग्रामी, हरिजन छाण हरि विमुखन की निस दिन करत गुलामी। और हे नाथ, हरिजन छाण, जो आपके भक्त हैं, जो आपके अनुरागी हैं, जो आपके प्रेमी हैं, मैंने उनको तो छोड़ दिया है, मैंने उनको छोड़ दिया है, मैं उनका संग नहीं करता, मैं उनका सत्संग नहीं करता, मैं उनका दर्शन नहीं करता। और हरि विमुखन की निस दिन करत गुलामी, और जो दुष्ट हैं, जो कुटिल हैं, जो सबका अहित करने वाले हैं, जो अपवित्र बुद्धि वाले हैं, जो अपवित्र विचार वाले हैं, ऐसे, ऐसे जो हरि गुरु चरण विमुख है, निस दिन करत गुलामी, मैं उनका गुला, उनकी गुलामी करता हूं, मैं सदा उनका ही संग करता हूं।
क्योंकि हे नाथ, मौसम कौन कुटिल खलकामी। मैं तो कुटिल हूँ, कामी हूँ, मैं तो कामनाओं का दास हूँ। मैं करना नहीं चाहता किसी की गुलामी, लेकिन ये कामनाएँ, ये मन, ये मुझसे करवाते पापी कौन बड़ो है मोते, सब पति पतितन में नामी। पापी कौन बड़ो है मोते, मुझसे बड़ा कोई पापी नहीं है। तो भगवान ने कहा अच्छा तुम्हें लगता है कि तुमसे बड़ा कोई पापी नहीं है? तो सूरदास जी कहते हैं हाँ नहीं है। तो भगवान ने कहा कि तो फिर हमने आज तक जिन पापियों को तारा, जिन पापियों का कल्याण किया, क्या तुम उन्हें कम पापी समझते हो? क्या वो पापी नहीं थे? तो सूरदास जी कहते हैं कि प्रभु, उनमें से कुछ तो पौन भर के पापी थे, है ना? कोई 25% पापी, कोई आधा पापी, कोई छटांग भर का, कोई दो छटांग भर का, कोई तीन छटांग भर का पापी। लेकिन प्रभु मैं ऐसा पापी नहीं हूँ। आप ये मत सोचना कि मैं ऐसा पापी हूँ, मैं ऐसा पापी नहीं हूँ। हम कलयुग के पापी, हम तो कलयुग के पापी हैं, कलयुग के पापी हैं। ये इसलिए कह रहे हैं कि अन्य युग में तो पाप को किसी का संबल नहीं था ना, अन्य युग में तो पाप को किसी का बल नहीं था। जब कुत्ता बाहर टहलने जाए और वो अपने मालिक के साथ ना हो तो वो बड़ा नियंत्रण में रहता है। वो फालतू किसी की तरफ देखता नहीं है, फालतू किसी पर भौंकता नहीं है। और अपने से बड़ा कोई कुत्ता दिख जाए तो चुपचाप कोने से होके निकल जाता है। लेकिन वही कुत्ता जब अपने मालिक के साथ हो तो सामने यदि सिंह आ जाए तो वो सिंह पे भी दो तीन बार भौंक के तो दिखाई देता है कि देखो हमारा मालिक हमारे साथ में है। अर्थात वो अपने मालिक का संबल पाके बल पा रहा है। तो हे प्रभु, वो जितने भी पापी थे जिनका आपने कल्याण किया, उनके पाप को किसी का संबल थोड़ी ही था। वो पापी थे लेकिन वो कमजोर पापी थे, भारी पापी नहीं थे। लेकिन हम कलयुग के पापी, हम तो प्रभु कलयुग के पापी हैं। हमारे पाप को कलयुग का संबल है, हमारे पाप को कलयुग का बल प्राप्त है।
और कलयुग में भी सब पतितन में नामी, कलयुग में भी जो भक्त हो गए हैं, जो पापी हो गए हैं, उन पापियों में भी सबसे श्रेष्ठ जो गिनती है ना, सब पतितन में नामी, उनमें सबसे बड़ा नाम प्रभु हमारा ही है। हमें हल्का पापी मत समझना। उन पापियों में भी सबसे ऊंचे स्थान पर हम ही बैठे हुए हैं। देखिए हे नाथ, मैं इन सबसे निकलना चाहता हूं, मैं आपकी कृपा की शरण लेना चाहता हूं, मैं ऐसे नहीं रहना चाहता। क्यों? क्योंकि मुझे अब एहसास हो गया है कि जही तन दियो ताही बिसरायो ऐसो नमक हरामी, कि सब कुछ आपने दिया कि मैं अपना कल्याण कर सकूं। आपने सबसे पहले तो मनुष्य सही दिया कि मैं अपने कल्याण के लिए प्रयास कर सकूं, फिर फिर जीवा दी, जीवा को वाणी दी जिससे मैं आपका नाम ले सकता था। फिर मुझे सत्पुरुषों का संग दिया जहां बैठ के मैं आपकी कथा सुनता, आपके नाम का सत्संग सुनता। लेकिन मैंने क्या किया? आपकी कृपा को, आपके कृपा प्रसाद को ठुकरा दिया। हरि जन छाणी हरि विमुखन की निस दिन करत गुलामी। मैंने आपकी कृपा प्रसाद को ठुकरा दिया। लेकिन अब नहीं, अब लेकिन अब हे प्रभु, सूर पतित को ठौर कहां है, सुनिए श्रीपति स्वामी। लेकिन हे नाथ, अब मैंने सब कुछ छोड़ दिया है, अब मैं वहां पुनः जाना नहीं चाहता। हां, मैं मानता हूं कि मौसम कौन कुटिल खलकामी, मेरे समान कुटिलता का व्यवहार कभी किसी ने नहीं किया, मेरे समान कामनाओं का दास भी कोई नहीं रहा। आपने शरीर दिया, आपको ही बुला दिया, आपके आपसे ही कृतज्ञ हो बैठा। जो आपका सत्संग करने वाले थे साधु संत, उनसे विमुख हो गया। मुझमें कोई गुण नहीं बचा, सब पतितन में नामी, सभी पापियों में मेरी गिनती सबसे ऊपर होने लगी। लेकिन फिर भी हे नाथ, सूर पतित को ठौर कहां है।
सूर पतित को ठौर कहाँ है? अब मुझे शरण में कौन रख सकता है? अब यदि मैं अपना सुधार करना चाहूं, अब यदि मैं अपना भजन करना चाहूं, तो नाथ मेरी, मुझे शरण में कौन रखेगा? मुझे तो अब केवल आपका ही भरोसा है, मुझे तो अब केवल आपकी ही शरण है। इसलिए हे नाथ, मुझे स्वीकार कीजिए। सुनिए श्रीपति स्वामी, मेरी ये विनय, मेरी प्रार्थना सुनिए, मेरी प्रार्थना को स्वीकार कीजिए और मुझे अपनी शरण में लीजिए। मौसम कौन कुटिल खलकामी। हे नाथ, मुझे अपनी शरण में स्वीकार कीजिए, मुझे अपनी शरण में स्वीकार कीजिए। और आज के लिए यहीं विश्राम देते हैं। जय जय श्री सीताराम।